तो गाइज आप में से शायद कुछ लोगों को पता होगा कि पिछले कुछ टाइम से मैं वीडियो एडिटिंग के लिए अपना मतलब आईपैड भी यूज़ कर रहा हूँ। आईपैड मैंने रिसेंटली लिया था और इसके ऊपर मैंने वीडियोस भी बनाई हुई हैं। और इसमें मैं वीडियो एडिटिंग के लिए एक एप्लीकेशन यूज़ करता हूँ lumafusion, जो कि एप्पल के लिए ख़ास तौर पे बनाई गई है, आईफोन और आईपैड्स के लिए। और इसमें पीसी ग्रेड की वीडियो एडिटिंग हो जाती है। मैं रिपीट करता हूँ, पीसी ग्रेड की वीडियो एडिटिंग हो जाती है। बहुत तगड़े फीचर्स मिल जाते हैं इसमें आपको, की फ्रेम कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें, लट्स भी ट्राई कर सकते हैं, टाइटल वाइटल सब कुछ, कट what लगाने के लिए सब कुछ, मतलब मस्त है एक तरह से। बहुत तगड़ा वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर है आईफोन और आईपैड के लिए। तो इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन भी मुझे मिलते रहते हैं टाइम टाइम पे, लोग काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछते हैं इससे रिलेटेड। तो आज उन सब क्वेश्चंस का, उन्हीं प्रश्नों का उत्तर देने वाला हूँ इस वीडियो में। और अगर आपके भी कुछ प्रश्न हों इस तरह के तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो ये शुरू करते हैं अब इस वीडियो को और देखते हैं कि क्या क्या प्रश्न आए हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि it is subscription based और लाइफ टाइम परचेज। क्या ये सब्सक्रिप्शन बेस्ड है, मंथली या फिर ईयरली चार्ज पे करना पड़ता है या फिर लाइफ टाइम के लिए आपको मिल जाता है? तो सीधा आंसर है कि सब्सक्रिप्शन बेस्ड नहीं है, एक बार आपको परचेस करना है। इंडिया में इसकी इंडिया में इसका प्राइस I think बाईस सौ निन्यानवे रुपये है। बाईस सौ निन्यानवे रुपये में आप इसे परचेस कर सकते हैं लाइफ टाइम एक्सेस के लिए। दूसरा क्वेश्चन है, it is it better than KineMaster and other Android video editors? तो बिल्कुल मैंने भी यूज़ किया है, काइन मास्टर भी यूज़ किया है और इसे भी यूज़ कर रहा हूँ। तो ये उनसे बहुत ज़्यादा एडवांस लेवल का है। मैं शुरू में बोल चुका हूँ कि पीसी ग्रेड की वीडियो एडिटिंग हो जाती है इसमें, तो बहुत तगड़ी परफॉर्मेंस आपको मिल जाती है, चाहे रेंडरिंग का टाइम हो, चाहे वीडियो की क्वालिटी हो, चाहे फ्लेक्सिबिलिटी हो, आपको फीचर्स को यूज़ करने में बहुत सारे यूनिक फीचर्स मिल जाते हैं। बहुत सारे ऐसे फीचर्स मिलते हैं जो कि आपको काइन मास्टर, पावर डायरेक्टर या फिर एंड्रॉयड के वीडियो एडिटर्स में आपको नहीं मिलते हैं। इतना मानता हूँ कि एंड्रॉयड के वीडियो एडिटर्स भी काफ़ी कैपेबल हैं, वीडियो एडिटिंग उसमें भी हो जाती है, काम चलाओ, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, अच्छी वीडियोज़ आप प्रोड्यूस कर सकते हैं। लेकिन इसमें आप थोड़ा और प्रोफेशनल वीडियोज़ प्रोड्यूस कर सकते हैं, बना सकते हैं। अब कुछ लोग पूछते हैं गाइस कि क्या ये जो एप्लीकेशन है lumafusion ये एप्पल की तरफ से आता है? तो नहीं, एप्पल की तरफ से नहीं आता, एप्पल ने इसे डिज़ाइन नहीं किया है, ये दूसरे लूमा टच की तरफ से आता है, दूसरे डेवलपर्स हैं, दूसरी डेवलपमेंट कंपनी है, उनकी तरफ से आता है। और एक क्वेश्चन है कि अगर हम अपने डिवाइस में परचेस करते हैं और उसके बाद हमें कभी डिवाइस को चेंज करने की ज़रूरत पड़ती है तो क्या होगा, क्या वो परचेस मतलब रिस्टोर हो जाएगी दूसरे वाले डिवाइस में? तो जी हाँ, अगर आपने सेम मेल आईडी से लॉगिन किया जिस मेल आईडी से आपने परचेस किया था इसे, और आपने आईफोन में लॉगिन किया या फिर आईपैड में लॉगिन किया, नए पुराने कहीं भी, तो जहाँ भी आप लॉगिन करेंगे तो आप वहाँ पे इसे डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पे आपको दोबारा परचेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो फिर से रिपीट करूँगा कि अगर आपने एक बार परचेस कर लिया है तो उस मेल आईडी पे आप उसे एक्सेस कर सकते हैं दूसरे किसी भी एप्पल के सपोर्टेड डिवाइसेस में। क्या हम इससे आईफोन में यूज़ कर सकते हैं? तो जी हाँ, आईफोन्स पे भी आप इस सॉफ्टवेयर को यूज़ कर सकते हैं। हालांकि स्क्रीन छोटी होती है, इसके साथ इसके अंदर ऑप्शंस बहुत सारे हैं, लेकिन फिर भी एक्सेस कर सकते हैं। सारे फंक्शंस आपको वहाँ पे वर्किंग मिलेंगे और मतलब यूज़ कर सकते हैं, वीडियो एडिट कर सकते हैं मस्त तरीके से। बट इतना ध्यान रखना है आपको कि जो पुराने आईफोन्स हैं, जैसे कि आईफोन सिक्स एस में I think मैंने ट्राई किया था तो उसमें ये सपोर्टेड नहीं था, लेकिन I think iPhone seven और उसके बाद के सभी आईफोन में ये सपोर्टेड रहेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। परचेस करने से पहले आप ऐप स्टोर पर जाके चेक कर सकते हैं कि आपके डिवाइस में ये सपोर्टेड है या नहीं है। अब एक क्वेश्चन है कि भाई क्या हम इसे फ्री में यूज़ कर सकते हैं? तो देखिए, जहाँ तक मुझे पता है आईपैड के ऊपर तो हम इसे फ्री में यूज़ नहीं कर सकते हैं, कोई क्रैक्ड जैसा सीन नहीं है यहाँ पे, आप अलग से इंस्टॉल नहीं कर सकते हैं। तो फिलहाल तो आपको परचेस ही करना पड़ेगा और परचेस करके यूज़ करें तभी बेटर भी होगा, क्योंकि वहाँ पे आपको अपडेट्स भी मिलते रहेंगे। अब एक सवाल और भी बन जाता है कि क्या हम बाईस सौ निन्यानवे रुपये का जब इसे परचेज़ करते हैं तो उसके बाद हमें अपडेट्स मिलते हैं? तो जी हाँ, यहाँ पे आपको अपडेट्स फ्रीक्वेंटली मिलते रहेंगे और नए नए फीचर्स भी ऐड होते जा रहे हैं। जो फीचर्स अभी भी मिसिंग है इसमें, बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो मिसिंग हैं जो कि आपको पीसी पे, प्रीमियर प्रो पे और फाइनल कट प्रो पे मिल जाते हैं, तो वो फीचर्स अभी इसमें नहीं हैं, तो वो फीचर्स भी इसमें ऐड किए जा रहे हैं और काफ़ी रिक्वेस्ट भी की जाती है इनसे। इनका फोरम भी है और इनके डेवलपर्स मेहनत कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं। अब आप में से काफ़ी सारे लोग इस मामले में कंफ्यूज होते हैं कि क्या iPad video editing के लिए एक अच्छी मशीन होगी या फिर आईपैड सेवन जनरेशन जो मेरे पास है, जो कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग या बहुत ज़्यादा पावरफुल नहीं है, वो वीडियो एडिटिंग के लिए सही रहेगा। तो इस मामले में आपको कहना चाहूँगा कि आईफोन सेवन जनरेशन में जो चिपसेट यूज़ करा गया है एप्पल का फ्यूज़न एट टेन फ्यूज़न चिपसेट, वो एप्पल के आईफोन सेवन में यूज़ करा गया था। तो थोड़ा सा ये पुराना चिपसेट है, थोड़ा नहीं काफ़ी पुराना चिपसेट है, लेकिन कैपेबिलिटीज़ बहुत ज़बरदस्त हैं। मैं इसमें थाउजेंड एटी पी वीडियोज़ को रेंडर करता हूँ और रेंडर टाइम इसका बहुत कमाल का है। मतलब मेरे पास एक लैपटॉप है जो प्राइमरी लैपटॉप था मेरा पहले, आ, उसमें इंटेल आई फाइव है फिफ्थ जनरेशन और उसमें बारह जी बी रैम है, पाँच सौ जी बी की एस एस डी है उसमें और वन टी बी की हार्ड ड्राइव है। तो उसमें जब मैं वीडियोस को एडिट करता हूँ तो उसमें मुझे ज़्यादा टाइम लगता है रेंडर करने में, उसमें मैं प्रीमियर प्रो यूज़ करता हूँ तो उसमें ज़्यादा टाइम लगता है, जबकि इस वाले में सेम क्लिप को अगर मैं एडिट करता हूँ तो थोड़ा कम टाइम लगता है और फ्लेक्सिबिलिटी भी रहती है कि इसको लेके मैं कहीं भी चला जा सकता हूँ। हालांकि वो लैपटॉप है उसे भी लेके जा सकता हूँ, लेकिन वो थोड़ा सा फिर भी हैवी है और उसकी उसका बैटरी बैकअप बहुत बेकार है, इसका बैटरी बैकअप मस्त है। तो मुझे तो बड़ा सही लगा इसमें वीडियो एडिटिंग एक्सपीरियंस अभी तक। बाकी वैसे मैं घर में रहता हूँ तो अपने इस मशीन पे करता हूँ, राइजन फाइव के साथ जो पीसी बिल्ड किया था इस पर मैं एडिट करता हूँ मोस्टली वीडियोज़। इसको मैंने on the go video editing के लिए परचेज़ किया था और कहीं बाहर बाहर जाता हूँ तो मैं आराम से इसमें वीडियो फाइल्स को इम्पोर्ट करके रख सकता हूँ और मस्त एडिट कर सकता हूँ मेट्रो में कहीं भी। फिलहाल आज के टाइम पे तो कहीं जा ही नहीं सकते बाहर, लॉकडाउन का टाइम चल रहा है, बट ऐसे लॉन्च वॉन्च इवेंट में जाते हैं, कहीं बाहर जाते हैं तो मस्त एडिट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और कई बार जैसे यहाँ पे बैठ के मेरे को एडिट करने का मन नहीं होता तो मैं अपने बेडरूम में बैठ के एडिट करता हूँ वीडियोस को और टीवी भी देखता रहता हूँ, तो मस्त रहता है थोड़ा। तो यही कुछ क्वेश्चंस थे lumafusion से रिलेटेड। तो अगर आपके मन में अभी भी कोई क्वेश्चन है, कोई प्रश्न है, तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं।
lumafusion के बारे में, आईपैड सेवन जनरेशन के बारे में। और कुछ लोगों का ये भी क्वेश्चन था कि आईपैड एयर लेना बेटर रहेगा क्या, थर्ड जनरेशन जो है, जो कि मतलब एप्पल के ए ट्वेल्व बायोनिक चिपसेट के साथ आता है। तो डेफिनेटली अगर परफॉर्मेंस आपको और अच्छी चाहिए और तगड़ी चाहिए तो आप उसके साथ जा सकते हैं, लेकिन वहाँ पे आपको थोड़ा पैसे भी ज़्यादा ढीले करने पड़ेंगे। बाकी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपके मन में कोई और सवाल हो इससे रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। Thanks for watching video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।